Hello everyone, welcome back to our channel. I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे, बहुत ही खुश होंगे। तो फ्रेंड्स, मॉर्निंग से आज के ब्लॉग की शुरुआत करूंगी। मॉर्निंग है, आज छुट्टी है, फोर्थ सैटरडे है एक्चुअली, स्कूल की आज छुट्टी है नैतिक की। तो थोड़ा उठने में भी थोड़ा आराम से उठे, सात बजे सोकर उठे हैं। उसके बाद बस वही नहाना, झाड़ू पोछा, कपड़े, सॉरी कपड़े नहीं, फिर पूजा। पूजा के बाद अब जा रही हूँ लंच बनाने, सॉरी breakfast बनाऊंगी। और breakfast में ना आज नैतिक की फरमाइश है poha बनाने की। काफ़ी दिन हो गए poha नहीं बनाया था मैंने, फाइनली आज poha बनाऊंगी। और फिर वही है कि छुट्टी वाला दिन है, थोड़ा रिलैक्स। फिर भी ना छुट्टी तो सबकी होती है, हमारे तो ड्यूटी बढ़ जाती है। बहुत सारे कपड़े निकल रखे हैं, धोने हैं मुझे, मशीन भी लगानी है, पूरा दिन मतलब बिजी है। और बस आज की शुरुआत करूंगी, पोहे बनाने हैं, चाय बनाऊंगी। और वीडियो प्लीज़ एंड तक देखना। मेरी recipe उम्मीद करती हूँ आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। मेरी recipe बहुत ईजी होती है और घर में बहुत ही आसानी से घर में जो भी चीज़ें अवेलेबल है उन्हीं से बनाई जाती है। इकोनॉमिकल है, मतलब बहुत ही मिनिमम बजट में आप मेरी रेसिपीज़ को बना सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। ढाबे रेस्टोरेंट वाला हर स्वाद अवेलेबल होता है। आप रेसिपीज ट्राई करें और हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा आपको। कमेंट्स करके मुझे बताना कि recipe कैसी लगी आपको, और पसंद आई होगी ना तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना, अपने कमेंट्स देना बिल्कुल मत भूलना। Thank you friends.
तो सुबह सुबह नहाने के बाद यहाँ पे कर ली है मैंने पूजा और बस।
तो फ्रेंड्स अब बनाने जा रहे हैं सुबह नाश्ते में poha. सुबह की हो गई है तैयारी और बस poha बनाऊंगी। और आज यही प्लान है, सब घर पे ही थे और नैतिक की भी फोर्थ सैटरडे की छुट्टी थी, तो बस रेडी कर लिया है, poha बनाऊंगी और नाश्ते में खाएंगे poha. और चलिए शुरू करती हूँ आज का ब्लॉग।
तो यहाँ पर ना poha मंगाया था मैंने ब्लिंकिट से, और ये poha ना नॉर्मल poha है, मोटा वाला नहीं है। प्याज काट लिया था, हरी मिर्च काट ली है और पोहे को अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। पतला वाला poha है तो दस मिनट पहले ही भिगाऊंगी मैं और ये हो जाएगा सॉफ्ट। यहाँ तेल गरम कर लिया था और बस सभी चीज़ें रेडी हैं। poha बस छौंकना है मुझे। तो यहाँ मूंगफली ली थी आधी कटोरी और उसे इस तरह से ना तेल गर्म होने पर डालकर हल्का हल्का रोस्ट कर लिया है। इस तरह से ना थोड़ा क्रंची हो जाती है मूंगफली और खाने में अच्छे लगते हैं पोहे में। आप ना प्याज के साथ भी डाल सकते हो, लेकिन ऐसे ना सॉफ्ट सी रहती हैं। और इस तरह से पहले आप इसे फ्राई कर लोगे ना तो क्रंच भी रहता है और ये पक भी जाती है अंदर से। और पोहे में ना फिर बाद में डालोगे ना तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो बस मूंगफली को रोस्ट कर लिया था इस तरह से और निकाल लिया है। ध्यान रखना कि मूंगफली जले ना, बस लो फ्लेम पर ही आपको प्रोसेस करना होगा। बस तेल गर्म था, उसी तेल में ना मैंने यहाँ पर एक चौथाई चम्मच राई डाल दी है।
Poha बन रहा है तो राई तो चाहिए, उसके बाद तीन से चार हरी मिर्ची बारीक बारीक काटी थी, वो डाल दी हैं। तो तीखा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप रखना, जैसा भी तीखा आप खाते हो। फिर यहाँ पर डाल दिया था पंद्रह से बीस करी पत्ते। पोहे में ना करी पत्ता बहुत अच्छा लगता है तो करी पत्ता ज़रूर डालना आप। यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, kandapoha बन रहा है तो फिर कांदा तो यहाँ चाहिए ही। बस यहाँ दो मीडियम साइज़ के प्याज काट लिए थे बारीक बारीक और उसे यहाँ डाल दिया है। मुंबई में ना प्याज को कांदा कहते हैं तो और kandapoha मतलब प्याज वाले पोहे बहुत अच्छे लगते हैं, टेस्टी लगते हैं। तो बस प्याज को लगातार चलाते हुए हल्का सा गोल्डन फ्राई कर लिया यहाँ पर। बस इतना ही फ्राई करना था मुझे, इतना फ्राई कर लिया और इसके बाद मैंने इसमें हल्दी ऐड कर दी है। हल्दी इसी स्टेज पे ऐड की है, इससे ना तो पोहे में ना कलर अच्छा आ जाएगा। बाद में ऐड करने पे ना पोहे में अच्छे से हल्दी मिलती नहीं, नमक भी यहीं पे ऐड कर दिया था। बस हल्दी और नमक डालने के बाद मिला लिया अच्छी तरह से। बस लो फ्लेम कर देना और एक मिनट इसे अच्छी तरह से मिला लेना। यहीं पर ना एक चम्मच चीनी ऐड कर दी है, बस एक चम्मच ही ऐड की है, मिठास नहीं आएगी पोहे में, बस एक टेस्ट बैलेंस होता है, बहुत अच्छा लगता है। हल्का हल्का नमकीन और हल्की हल्की मिठास सी होती है ना, बहुत अच्छा लगता है poha. देखिए poha मेरा अच्छी तरह से सोख हो चुका था तो poha यहाँ ऐड कर दिया। बस जब मैंने प्याज में डाला था ना कढ़ाई में, उसी समय पोहे को धोकर रखा है, बस इतना ही समय इसे मिला है। और आराम से पतले वाले पोहे भी इतने खिले खिले बन जाते हैं ना, बहुत अच्छा। तो सभी को अच्छी तरह से मिला लिया है। आप चाहे तो पोहे में मटर भी डाल सकते हैं, आप चाहे तो आलू भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ नहीं ऐड करूँगी क्योंकि नैतिक को यहाँ पसंद नहीं है आलू। और kandapoha बन रहा है तो सिर्फ कांदा यानी प्याज ही यहाँ डल रहा है। बस अच्छी तरह से poha मिला लिया, उसके बाद मूंगफली ऐड कर दी है। मूंगफली को भी अच्छी तरह से यहाँ मिला ली है। kandapoha सुबह सुबह नाश्ते में हेल्दी टेस्टी kandapoha बनाइए, एंजॉय कीजिए नाश्ता। और एक नींबू का रस यहाँ निकाल लिया था, उसे यहाँ ऐड कर दिया है। और अच्छी तरह से मिलाने के बाद ना बस ऊपर से हल्का सा हरा धनिया डाल दिया है और दो मिनट के लिए पहले ढक दिया था इसे मैंने। दो मिनट मीडियम सो एकदम स्लो फ्लेम पर ही ढक दिया था। और ये देखिए नींबू डालने के बाद ना पोहे एकदम खिले खिले से हो जाते हैं और अच्छी तरह से मतलब पक भी चुके हैं। बस poha हमारा हो गया है तैयार। देखिए बिल्कुल खिला हुआ है, चिपका बिल्कुल नहीं है। ऊपर से डाल दिया है हरा धनिया। बहुत ही टेस्टी आज का ये kandapoha बनकर तैयार हुआ था। नॉर्मली हम सभी पोहे बनाते हैं, अलग-अलग तरीके से बनाते हैं, अलग-अलग सबका तरीका होता है, टेक्निक होती है, लेकिन इस तरह से बनाइए ना बहुत ही टेस्टी बनते हैं। बस प्लेटिंग कर ली है, ऊपर से डाल दिया थोड़ा सा हरा धनिया और आलू भुजिया। तो यहाँ पर कोई भी नमकीन आप ले सकते हैं, खट्टी मीठी नमकीन या बारीक सेव वाली मसी नमकीन। तो मैं ये आलू भुजिया डाल रही हूँ और नमकीन डालकर ना बहुत अच्छा लगता है poha. और आप बिना नमकीन डाले भी खा सकते हैं। तो मैं तो इस तरह से ऊपर से नमकीन डाल दिया और थोड़ा सा हरा धनिया और, और कर लिए अपनी नाश्ते की आज प्लेट तैयार कांदे पोहे की। तो kandapoha किस किस का फेवरेट है ज़रूर कमेंट करके बताना। और यहाँ गर्मा गर्म ADRAKWALI CHAI हो गई है तैयार।
तो आइए एंजॉय करते हैं आज का नाश्ता कांदा पोहे के साथ गरम गरम ADRAKWALI CHAI। I hope recipe आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। यहाँ पर हमने नाश्ता कर लिया है और बस सुबह सुबह का टाइम होता है ना, सभी को नाश्ता देने के बाद ही फिर मैंने भी यहाँ नाश्ता कर लिया है। और अब बस बहुत सारा काम है, बहुत सारे कपड़े, ठंड आ गई है ना, कपड़े बहुत सारे निक, निकले हुए हैं, सभी को वॉश करना है, सुखाना है, आयरन करना है, तह लगाना है। फिर नाश्ते के कुछ बर्तन थे यहाँ पर मैंने क्लीन कर लिया है। और ना फिर इस तरह से काम बढ़ते जाते हैं। जो सुबह थोड़ा बहुत टाइम मिलता है उसी में नाश्ता भी करो, फिर उसके बाद फटाफट हाथ चलाने होते हैं। तो बर्तन क्लीन करने के बाद यहाँ पर बस अब थोड़े से काम निपटाऊंगी, उसके बाद लंच की करूँगी तैयारी। तो ये देखिए ढेर सारे कपड़े यहाँ पर कल के हैं, इन्हें धोकर सुखा लिया था, अभी तह लगाना बाकी है, कुछ को आयन करना है यानी प्रेस करना है। तो बस अब तह लगाकर मैं इसे साइड में रख लूँगी। स्वेटर, जैकेट, थर्मल, और अब सर्दियाँ आ गई हैं ना तो बच्चों का विशेष ध्यान रखना पड़ता है यहाँ पर। तो बस देखिए बहुत ही मतलब मुश्किल हो जाता है। बस दोपहर को लंच की तैयारी की, तेल गरम किया, जीरा डाल दिया, तेज़पत्ता और दालचीनी का टुकड़ा और दो प्याज छोटे छोटे काट कर डाल दिए थे। दाल बना ली है, मिली जुली दाल ली थी जिसमें पांच तरह की दालें होती हैं, तो उसे सीटी लगा ली थी। इस तरह दुकानों पे मिल जाती है मिली जुली दाल। तो बस प्याज जब फ्राई हो गया था उसे मैं लहसुन डाल दिया था, फिर अदरक और हरी मिर्च और उसको टमाटर ऐड किया था। और बस उसके बाद कुछ मसाले यानी आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच भुना जीरा पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। तीखी लाल मिर्च नहीं ऐड की है क्योंकि हरा मिर्च ऐड किया है यहाँ पर, तो आप चाहे तो ऐड कर देना। कसूरी मेथी ऐड की और अच्छी तरह से टमाटर को पका लिया था। टमाटरों ने जब तेल रिलीज़ किया तो यहाँ दाल ऐड कर दी और आवश्यकता अनुसार यहाँ पर पानी, तो पानी गुनगुना ऐड किया है मैंने यहाँ पर। बस दाल को अच्छी तरह से धीमी आंच पर पका लिया था तीन से चार मिनट। अच्छी तरह से उबल चुकी थी दाल। तो बस इसी स्टेज पे मैंने दाल को किया था बंद और मुझे थोड़ी थिक लगी थी तो दोबारा पानी ऐड किया था मैंने। और उसके बाद दाल बनकर हो गई थी तैयार। ये देखिए इतनी कंसिस्टेंसी रखी है मैंने। तो बस लंच की लगा दी यहाँ प्लेट मैंने। poha भी आज लेट ही सबने खाया था, तो बस आज लंच में राइस खाने का मन बिल्कुल भी नहीं था। गर्मा गर्म तड़का वाली दाल, यहाँ हमारे यहाँ ना इसे पचरंगा दाल भी कहते हैं। प्याज रखे कुछ स्लाइसेस, नींबू रखना बिल्कुल मत भूलना, हरी मिर्च। इंजॉय कीजिए लंच की दाल रोटी। और कैसी लगी recipe, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।